Hi everyone, welcome back to Banking Boost YouTube channel. आज मैं इस पार्ट को वीडियो में कवर करूंगा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को, जो कि है GDP forecast by different organisations. और यहाँ पर मैं आप लोगों को सभी इंपॉर्टेंट gdp forecast को यहाँ पर बताऊंगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों का कल के एग्जाम के लिए, जो कि rrb clerk mains का है, ठीक है। और इस टॉपिक से आप लोगों को जनरली एक मार्क्स का क्वेश्चन जरूर देखने को मिलता है। और यहाँ पर मैं आप लोगों को सारा चीज़ अपडेटेड लिस्ट प्रोवाइड कर रहा हूँ तेईस सितंबर 2022 का, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलो देख लेते हैं क्या क्या gdp forecast है। और मैं इस वीडियो में आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट gdp forecast भी बताऊंगा, जो कि आप लोगों का एग्जाम में आने का बहुत ही ज़्यादा चांस है, ठीक है। तो पहले देख लो, एडीबी के द्वारा सेवन परसेंट किया गया है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। फिच के द्वारा सेवन परसेंट किया गया है, आरबीआई के द्वारा सेवन पॉइंट टू परसेंट किया गया है, आईएमएफ के द्वारा सेवन पॉइंट फोर परसेंट किया गया है, क्राइसिल के द्वारा सेवन पॉइंट थ्री परसेंट किया गया है gdp forecast, वर्ल्ड बैंक के द्वारा सेवन पॉइंट फाइव परसेंट किया गया है, मॉर्गन एंड स्टैनली के द्वारा सेवन परसेंट किया गया है, और सिक्स पॉइंट फोर परसेंट जो है वो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी फोर के लिए है, ठीक है। और यहाँ पर मैं आप लोगों को थोड़ा सा बता दूं कि फाइनेंशियल ईयर क्या होता है और कैलेंडर ईयर क्या होता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर कैलेंडर ईयर भी देख सकते हो, ठीक है। तो कैलेंडर ईयर जो स्टार्ट होता है आप लोगों का एक जनवरी जनवरी से स्टार्ट होकर आप लोगों का इकतीस दिसंबर को चलता तक चलता है। और फाइनेंशियल ईयर आप लोगों का किसी भी साल में आप लोगों का एक अप्रैल से स्टार्ट होकर नेक्स्ट ईयर तक आप लोगों का इकतीस मार्च तक चलता है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या कंसिडर करते हैं, यहाँ पर मैं आप लोगों को एग्जाम्पल दे के समझाता हूँ। फाइनेंशियल ईयर मैं यहाँ पर लिख दिया। अभी फाइनेंशियल ईयर कब स्टार्ट हुआ था 2022 के अंदर, तो देखो यहाँ पर 2022 के अंदर आप लोग का स्टार्ट हुआ था एक अप्रैल को, ठीक है, एक अप्रैल को स्टार्ट हुआ। अभी कब तक चलेगा, तो अभी देखो आप लोगों का जो फाइनेंशियल ईयर चलेगा आप लोगों का इकतीस मार्च तक चलेगा, ठीक है। तो ये 2022 में स्टार्ट हुआ था, मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ 2022 में, अब चलेगा 2023 तक, तो मैं यहाँ पर 2023 तक लिख देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर 2023, तो हम लोग कंसिडर कौन वाला करते हैं, इस वाले ईयर को करते हैं और बोलते हैं कि 2023 का फाइनेंशियल ईयर चल रहा है। अगर आप लोगों को कोई पूछे कि अभी कौन सा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, तो आप लोगों का जवाब होगा 2023 चल रहा है, ना कि 2022, ध्यान रखना। और फिक्की के द्वारा यहाँ पर देखो सेवन परसेंट किया गया है। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट स्लाइड में क्या क्या gdp forecast किया गया है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इंडियन रेटिंग रिसर्च के द्वारा 6.9 परसेंट किया गया है, मूडी के द्वारा 7.7 परसेंट किया गया है, एसबीआई इको रैप के द्वारा 6.8 परसेंट किया गया है, ओईसीडी के द्वारा 6.9 परसेंट किया गया है, यूनाइटेड नेशंस के द्वारा 6.4 परसेंट किया गया है, नोमुरा के द्वारा 4.7 परसेंट किया गया है। एनएसओ क्वार्टर वन में 13.5 परसेंट gdp forecast रहा है, गोल्डमैन सैक्स के द्वारा 7.0 परसेंट किया गया है, ठीक है, ध्यान रखना। और यहाँ पर मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट भी बता दूं कौन कौन सा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पहले मैं फर्स्ट स्लाइड को यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ।
तो ये फर्स्ट स्लाइड से आप लोग देख सकते हो एडीबी, ये सुपर इंपॉर्टेंट है आप लोग एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो मैं यहाँ पर यहाँ पर स्टार मार्क कर देता हूँ। और आरबीआई भी यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये देखो लास्ट वीक, लास्ट वीक या फिर आप लोग बोल सकते हो सितंबर के अंदर ही ये gdp forecast किया गया है आरबीआई के द्वारा, और एडीबी के द्वारा ये लास्ट सेवन डेज में किया गया है, इसीलिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप लोग आईएमएफ को भी कर सकते हो, लेकिन ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर सेकंड स्लाइड में आते हैं। सेकंड स्लाइड में आप लोगों का इंडियन रिसर्च, इंडियन रेटिंग रिसर्च के द्वारा जो किया गया है 6.9%, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एसबीआई इको रैप के द्वारा जो किया गया है ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एनएसओ क्वार्टर वन में 13.5% किया गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो यही था कुछ gdp forecast जो कि आप लोगों का एग्जाम में आने का बहुत ही ज़्यादा चांसेस है। आशा करता हूँ इससे आप लोगों को एक क्वेश्चन मिलेगा देखने को। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप लोगों को टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, जहां पर आप लोगों को मैं एक्सपेक्ट, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करा रहा हूँ मेंस के लिए। अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं करा है तो ज्वाइन कर सकते हैं, आप लोगों को लिंक वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.